बैंको कैरियर एकेडमी के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों, इससे पहले वाली क्लास में हमने जो टॉपिक शुरू किया था वो था Quadrilateral यानी चतुर्भुज। उसमें हमने पढ़े थे चतुर्भुज के बेसिक कॉन्सेप्ट और उसकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ बनती हैं। मैंने आपको उसमें सात प्रॉपर्टीज़ बताई थी चतुर्भुज की। आज हम शुरू करेंगे इसके अंदर जो चतुर्भुज के प्रकार होते हैं उनकी प्रॉपर्टीज़। इससे पहले वाले क्लास में हमने केवल इसकी प्रॉपर्टीज़ पढ़ी थी। आज हम पढ़ेंगे स्क्वायर, स्क्वायर की क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, रेक्टेंगल। और मैंने आपको बताया था एक काइट भी क्या होता है, एक चतुर्भुज होता है। काइट भी क्या होता है, एक चतुर्भुज होता है। तो आज वाली क्लास में हम इसकी प्रॉपर्टीज भी पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न बनता है। इस क्लास में हम सिर्फ ये तीन ही टॉपिक आज पढ़ेंगे। जैसे हमने ट्रायंगल पढ़ा था सेम वैसे ही करेंगे, इसकी बेसिक प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, कुछ एग्जाम्पल पढ़ेंगे और इसके बाद में हम जो आगे क्लास आएगी उसमें इसके ऊपर बेस्ड जो जितने भी क्वेश्चन एसएससी ने पूछे हैं और जो क्वेश्चन बनते हैं वो सॉल्व करेंगे। चतुर्भुज के अंदर है ना क्वेश्चन है वो डायरेक्ट कम बनते हैं, ये मिक्स वाले प्रश्न ज़्यादा बनते हैं। स्क्वायर के अंदर एक ट्रायंगल बना देंगे या फिर स्क्वायर एक रेक्टेंगल, ऐसे प्रश्न ज़्यादा बनते हैं। तो आज हम शुरू करेंगे स्क्वायर के बारे में। स्क्वायर क्या होता है, इसकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ हैं। तो स्क्वायर इसे क्या बोलते हैं, वर्ग बोलते हैं। स्क्वायर क्या होता है, एक ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं क्या हों, बराबर हों। ये साइड इसकी ए है तो ये भी क्या होगी, ए होगी। इसकी चारों भुजाएं क्या होती है, बराबर होती है। और इसकी ऑपोजिट साइड विपरीत भुजाएं क्या होती है, समांतर होती है। क्या होता है मैंने, इसकी चारों भुजाएं क्या होती है, बराबर होती है। और जो ऑपोजिट साइड होती है वो क्या होती है, पैरेलल होती है, समांतर होती है। ये क्या होती है, समांतर होती है। और इन, इनको मिलाने वाले क्या हो जाएगा, डायगोनल विकिरण। और इसका जो प्रत्येक एंगल होता है वो नब्बे डिग्री का होता है। ये जो एंगल बनता है क्या बनता है, नब्बे डिग्री का। और इनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट है इसको हम नाम दे देते हैं यहाँ पर ओ, जहां पर दोनों विकिरण इंटरसेक्ट करते हैं। क्या बताया मैंने, इसके अंदर चारों भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होते हैं। तो चारों कोण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ये नब्बे नब्बे डिग्री के होंगे इसके अंदर। इसकी जो ऑपोजिट साइड होती हैं वो क्या होती है, पैरेलल होती है। ए बी समांतर होगी किसके, सी डी या डी सी के। ये दोनों क्या होंगी, समांतर होंगी। और मैंने आपको ज्योमेट्री में पहली क्लास में बताया था लाइंस व एंगल में कि जब दो रेखाएं समांतर होती है, तीसरी रेखा उसको प्रतिच्छेद करती है, इंटरसेक्ट करती है या फिर उसको कट करती है, तो वहाँ पर कुछ एंगल बनते हैं। कौन कौन से एंगल बताए थे मैंने, जब वहाँ पर जेड बनता है तब क्या बनता है, अल्टरनेट एंगल। वहाँ पर ये एंगल है और ये वाला एंगल क्या बन जाएगा, संगत कोण, कोरेस्पॉन्डिंग एंगल। अगर आपने वो वीडियो देखा तो समझ पा रहे होंगे। यहाँ पर भी क्या है, पैरेलल लाइन है, सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी लगेगा।
तो वो लाइंस व एंगल वाला कॉन्सेप्ट पूरी ज्योमेट्री के अंदर चलेगा। ए बी पैरेलल किसके? डी सी के। और ए डी जो साइड ए डी होगी ये वाली, वो पैरेलल होगी बी सी के। प्रत्येक कोण बराबर होगा। ये चारों कोण किसके होंगे? नब्बे डिग्री के। इसके अंदर जो इसके डायगोनल होते हैं विकिरण ए सी बराबर होता है बी डी के। ये बेसिक से बातें हो सकता है आपको पता भी हो, लेकिन हमें सब चीज़ें पढ़नी है, कोई भी चीज़ छोड़ेंगे नहीं। जो ए सी है और जो बी डी डायगोनल है क्या होंगे? बराबर होंगे। देखिए ये क्या नब्बे डिग्री है, ये इसका बेस हो गया, परपेंडिकुलर हो गया, तो ये क्या बन जाएगा? हाइपोटेनस। तो एस का मान यहाँ पर क्या हो जाएगा? रूट, इसका मान हो जाएगा रूट टू इंटू भुजा, यानी रूट टू ए। ये किसका मान हो गया? ए सी और बी डी विकिरण का मान हो गया। इसके अंदर जो ओ होता है इंटरसेक्शन पॉइंट, वो क्या होता है? मिड पॉइंट होता है। किसका? विकिरण का। हम इसको प्रूव भी कर सकते हैं। देखिए यहां पर क्या बन रहा है? जेड बन रहा है, और ये क्या है? पैरेलल लाइन है। ये एंगल अगर थीटा होगा तो ये एंगल भी कितना होगा? थीटा होगा। यहां पर भी ऐसे क्या बन रहा है? जेड बन रहा है समांतर रेखाओं के बीच। ये एंगल सपोज एक्स होगा तो ये भी कितना होगा? एक्स होगा। और ये वाले एंगल क्या होते हैं? वर्टिकली ऑपोजिट। यानी हम बात करते हैं ट्रायंगल ओ ए बी की और ट्रायंगल ओ सी डी की, ये दोनों क्या होंगे? सर्वांगसम होंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे। अगर आपने सिमिलरिटी और कॉन्ग्रुएंसी वाला वीडियो देखा है तो आप समझ पा रहे होंगे। यानी ट्रायंगल ए ओ बी और ट्रायंगल सी ओ डी ये क्या होंगे? कॉन्ग्रुएंट होंगे, सर्वांगसम होंगे। तो अगर ये सर्वांगसम होंगे, देखिए एक्स के सामने क्या है? ओ बी, इसमें एक्स के सामने क्या है? ये ओ डी, ये क्या होंगे? बराबर होंगे। बराबर होंगे तो आप कह सकते हो कि जो ओ होगा वो विकिरण का क्या है? मिड पॉइंट होगा। ओ है वो ए सी व बी डी विकिरण का डायगोनल का मिड पॉइंट होता है, विकिरण का मिड पॉइंट होता है। आपको रटना नहीं है, आपको समझना है कि ये क्यों होता है। हो सकता है आपको पता भी हो मिड पॉइंट होता है, लेकिन होता क्यों है? ये क्या होता है? विकिरण का मिड पॉइंट होता है, मध्य बिंदु होता है। तो यहां से आप क्या लिख सकते हो? ओ ए बराबर होगा किसके अंदर? इसमें ओ बी के बराबर होगा क्या? ओ सी के बराबर होगा ओ डी के। यानी इनका जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा? ये ओ होता है वो क्या होता है? दोनों विकिरणों का मिड पॉइंट होता है। तो ये वाले साइड और ये वाले साइड भी बराबर होगी, इसमें ये वाली साइड भी ये बराबर होगी, क्योंकि विकिरण का मिड पॉइंट होता है, मिड पॉइंट होता है। और यहाँ से हमने क्या बताया कि दोनों विकिरण क्या होते हैं? बराबर होते हैं। तो फिर ये चारों साइड इक्वल हो जाएंगे। ऐसे आप ये भी निकाल सकते हो, ट्रायंगल ओ ए बी है तो ट्रायंगल बी ओ सी ये भी क्या होंगे?
सर्वांगसम ही होंगे। तो अगर इन दोनों को आप सर्वांगसम मानोगे तो उसके आधार पर आप पता लगा सकते हो कि ओ बी भी क्या होगा, इसके बराबर ही होगा। ये कुछ बेसिक बातें हैं, या आप इनको नोट डाउन करना चाहो तो कर सकते हो, <coughs> स्क्रीनशॉट ले लो इसका, फिर आगे कुछ अच्छे कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं इसमें। ये तो उसकी कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज थी। हम पढ़ रहे थे स्क्वायर, इसके अंदर ये ए बी सी डी इसके चार वर्टेक्स हैं। ए सी और बी डी क्या है इसमें, डायगोनल है, विकर्ण है। तो डायगोनल के बारे में पढ़ते हैं, विकर्ण के बारे में। तो डायगोनल होते हैं, विकर्ण होते हैं। मैंने एक चीज तो आपको बता दी कि ओ, ओ होता है, ये क्या होता है, मिड पॉइंट होता है। ओ है वो ए सी और बी डी का क्या है, मिड पॉइंट होता है। तो यहां से आप लिख सकते हो कि ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी बराबर ओ डी, दोनों विकर्ण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। फिर आप यहां से लिख सकते हो इसके अंदर अगला जो पॉइंट है, विकीर्ण होते हैं, जो डायगोनल होता है, विकीर्ण डायगोनल 90 डिग्री पर समद्विभाजित करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं। जो डायगोनल होते हैं, विकीर्ण होते हैं, वो एक दूसरे को 90 डिग्री पर, 90 डिग्री पर समद्विभाजित करते हैं, विभाजित करते हैं। यानी जहां पर ये दोनों इंटरसेक्ट करेंगे तो वहां पर एंगल कितने का बनेगा, 90 डिग्री का। ये 90 डिग्री का मैंने आपको बताया ओ ए बराबर है ओ बी के, तो ये एंगल कितना होगा, 45 का। ये एंगल कितने का होगा, 45 का। ये 90 डिग्री पर क्या करते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं। आप सिमिलरिटी और कॉन्ग्रुएंसी की सहायता से, इसमें सिमिलरिटी नहीं लगेगी, कॉन्ग्रुएंसी लगेगी, उसकी सहायता से आप इसको प्रूव भी कर सकते हैं क्यों करता है ये। ये एंगल 90 डिग्री का, ओ ए बराबर क्या है, ओ बी, ये हमने अभी पढ़ा है। तो ये एंगल कितने का होगा, 45 का। ये कितने का होगा, 45 का। आपने पढ़ा था ये टोटल एंगल कितने का होता है, 90 का। ये 45 का तो कितने का बचेगा, 45 का। ये भी कितने का बचेगा, 45 का। तो आप यहां से ये भी कह सकते हो विकीर्ण है वो कोणों के एंगल बाइसेक्टर भी होते हैं। पहली बात तो विकीर्ण 90 डिग्री पर समद्विभाजित करते हैं, यानी इसको दो भागों में बांटेंगे और किसमें, 90 डिग्री में। दूसरा जो डायगोनल होते हैं, विकीर्ण होते हैं, विकीर्ण चारों शीर्ष कोणों को, जो चार जो शीर्ष कोण है, जो वर्टेक्स एंगल है, angle A, angle B, angle C, angle D, vertex कोणों को समद्विभाजित करते हैं या फिर समद्विभाजित करते हैं ये एंगल बाइसेक्टर कहलाएंगे। ये क्या कहलाएंगे? एंगल बाइसेक्टर। जो एसी और बीडी क्या है? एंगल बाइसेक्टर हैं, यानी इस कोण को एसी ने दो भागों में विभाजित कर दिया 45 45 में। तो बीडी है, जो बीडी जो विकीर्ण है डायगोनल है, उसने क्या किया, इस कोण को 45 45 दो भागों में विभाजित कर दिया। तो एसी और बीडी क्या बन गए? एंगल बाइसेक्टर बन गए। जो दोनों विकीर्ण है एसी और बीडी क्या बन गए? एंगल बाइसेक्टर, कोण अर्धक, एंगल बाइसेक्टर। ये क्या है? एंगल बाइसेक्टर है, कोण अर्धक है। तो ये वाला नोट कर लो, इसके ऊपर प्रश्न बनते हैं। अभी एक एग्जांपल हम सोल्व करेंगे, अभी इस पर हम एक प्रश्न सोल्व करेंगे। जैसे ये कोई आपको रेक्टेंगल दे रखा है, ये ए है, बी, सॉरी रेक्टेंगल स्क्वायर, ये आपको ए बी सी डी का एक स्क्वायर है, एक वर्ग दे रखा है। ए सी क्या होगा इसका डायगोनल, और बी डी क्या होगा इसका डायगोनल विकिरण। ये ओ पर क्या करते हैं? प्रतिच्छेद करते हैं। तो यहां से इधर एक पॉइंट ले लिया हमने ई। ई क्या है? ई है ए बी पर कोई बिंदु है, एनी पॉइंट। ये क्या है? कोई बिंदु है। ई है भुजा ए बी पर कोई बिंदु है, ये कोई परपेंडिकुलर है ऐसा कुछ नहीं दे रखा, वैसे कोई भी एक पॉइंट है। ई है वो ए बी के ऊपर कोई भी एक पॉइंट है। तो इसमें आपको दे रखा है ओ ए बराबर दे रखा है इसमें ए ई, ओ ए बराबर है ए ई, तो एंगल ई ओ बी का मान ज्ञात करें। बेसिक सा बेसिक पॉइंट है उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। क्या दे रखा आपको? ए सी और बी डी क्या है? एंगल बाइसेक्टर है। ई क्या है? ए बी के ऊपर कोई भी एक पॉइंट है, ये लंबवत नहीं है, बस आपको एक पॉइंट दे रखा है। तो यहाँ पर ओ ए बराबर दे रखा आपको ए ई, ए ई बराबर क्या है? ओ ए। तो आपसे पूछा है ई ओ बी का मान क्या होगा, ई ओ बी का मान क्या होगा। अगर आपने बेसिक कॉन्सेप्ट सीख लिए, क्योंकि इससे पहले जो मैं आपको पढ़ा रहा था तो आपको लगता था ये सारी चीज़ें हमें आती हैं, तो वो चीज़ें अगर आपको आती हैं तो आप कमेंट में इसका मान बता दीजिए। कमेंट में आप इसका जो वैल्यू आप बता दीजिए, इसकी मान क्या होगा ई ओ बी का।
अब मैं आपको बताता हूं, देखिए इसमें ये ट्रायंगल बन गया, ओ ए ई क्या बन गया, एक ट्रायंगल बन गया। इसमें ओ ए का मान दे रखा है, ए ई के बने, यानी ये दोनों साइड क्या है, बराबर है। तो इसके सामने का एंगल मान लीजिए कितना है, थीटा है, तो इसके सामने का एंगल भी कितना होगा, थीटा होगा। ए सी क्या है, विकीर्ण है, डायगोनल। और अभी हमने पढ़ा था कि स्क्वायर के अंदर जो डायगोनल होते हैं वो क्या करते हैं, एंगल बाइसेक्टर होते हैं। ये टोटल एंगल कितने का, नब्बे का, तो ये कितने का हो जाएगा, पैंतालीस का। कितने का हो जाएगा, पैंतालीस, फोर्टी फाइव। अब आप देखिए इसमें ये एंगल पैंतालीस का है, ये थीटा, ये थीटा कितना हो जाएगा, और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी। तो ऐसे थीटा की वैल्यू निकाल लेंगे, तो टू थीटा इज कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी में से माइनस करिए पैंतालीस, तो एक सौ पैंतीस। थीटा इज कितना हो जाएगा, दो से भाग देंगे तो छः दूनी बारह और सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव। थीटा का मान कितना हो जाएगा, सड़सठ पॉइंट पाँच। कितना होता है, इतने होता है क्या, हम्म, सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव। यानी थीटा का मान कितना आ गया, यहां से हम लिख सकते हैं सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव डिग्री। लेकिन हमसे पूछा किसका है, ई ओ बी का। ई ओ बी का मान आपसे पूछा है। आपको पता है टोटल एंगल कितने का होता है, नब्बे डिग्री का होता है, क्योंकि विकीर्ण एक दूसरे को नब्बे डिग्री पर बाइसेक्ट करते हैं। ये टोटल कितने का होता है, नब्बे का। ये सड़सठ पॉइंट पाँच का, तो कितने का बचेगा, ये बचेगा बाईस पॉइंट पाँच का, क्योंकि नब्बे में से माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, बाईस पॉइंट पाँच। कुछ समझ में आए? ये एंगल हमारा कितना है, बाईस पॉइंट पाँच। ये क्या है, बेसिक जो पॉइंट है उसी के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन था, आपको इनके बेसिक पता होना चाहिए। ये टोटल कितने का होता है, नब्बे का। ये एंगल बाइसेक्टर तो पैंतालीस का बचेगा। ए ओ बराबर है ए ई, तो इनके सामने कौन भी क्या होंगे, बराबर, थीटा थीटा। यहाँ से थीटा का मान कितना है, सड़सठ पॉइंट पाँच। ये एंगल कितना आ गया, सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव। ये टोटल एंगल कितने का होता है, नब्बे डिग्री का। अभी हमने पढ़ा था कि एंगल जो विकीर्ण होते हैं वो नब्बे डिग्री पे इंटरसेक्ट करते हैं, तो ये टोटल नब्बे का है, तो कितना बचेगा इधर वाला, नब्बे में से माइनस कर देंगे सड़सठ पॉइंट पाँच, तो बाईस पॉइंट पाँच। ये आपका आंसर हो गया। अब एक प्रश्न और सोल्व करते हैं, बेसिक प्रॉपर्टीज के ऊपर ये बेस्ड है वो भी। या आप बेसिक पॉइंट इस पे याद रखिए, इसके ऊपर अच्छे अच्छे प्रश्न बनते हैं। ये क्या है, एक स्क्वायर है, ए बी सी और डी, और इसके अंदर ए बी सी डी क्या है, एक स्क्वायर है, और एक भुजा के ऊपर यहां पर क्या बना दिया गया, एक समबाहु त्रिभुज बना दिया गया, इसको नाम दे दिया हमने ई। प्रश्न ध्यान से समझना क्या है, आपको प्रश्न में दे रखा है कि ए बी सी डी एक स्क्वायर है, वर्ग है, क्या है? एक स्क्वायर है, एक वर्ग है। ए बी सी डी क्या है? एक स्क्वायर, एक वर्ग है। और त्रिभुज ई सी बी क्या है? एक इक्विलैटरल ट्रायंगल है, समबाहु त्रिभुज है। ये क्या है? इक्विलैटरल ट्रायंगल है, समबाहु त्रिभुज। ये क्या है? एक समबाहु त्रिभुज है। तो आपसे पूछा इसमें, तो ज्ञात कीजिए कौन सा angle, angle A E D का मान क्या होगा। इसके बेसिक कॉन्सेप्ट पर प्रश्न पढ़ रहे हैं हम, अभी हमने कुछ ज्यादा इसमें स्टार्ट नहीं किया है, बस इसके जो बेसिक कॉन्सेप्ट हैं वो पता तो सबको है, लेकिन उसको अप्लाई कैसे करते हैं उसके एप्लीकेशन आपको आनी चाहिए। ए बी सी डी क्या है? एक स्क्वायर, एक वर्ग है, और ई बी सी ये क्या है? एक समबाहु त्रिभुज है जिसकी तीनों भुजा क्या होती है? बराबर होती है। तो आपसे पूछा है A E D, angle A E D का मान क्या होगा? एंगल ए ई डी, आपसे ये वाली वैल्यू पूछी है। तो आपको अगर बेसिक कॉन्सेप्ट पता है तो आप आसानी से कर सकते हो इसको। <coughs> कैसे करेंगे इसको? देखिए आपको इसमें क्या बोला गया है, ई सी बी क्या है? एक समबाहु त्रिभुज है। तो आपको पता है समबाहु त्रिभुज में प्रत्येक कोण कितने का होता है? साठ का। ये कितने का हो जाएगा? साठ, सिक्सटी। ये कितने का हो जाएगा? साठ का, सिक्सटी का। और ये क्या है? ए बी सी डी क्या है? एक स्क्वायर है। स्क्वायर में प्रत्येक कोण कितने का होता है? नब्बे का। तो ये कितने का बचेगा? ये बचेगा तीस का। ये कितने का बचेगा? तीस का। और अब देखिए इसके अंदर ए बी साइड हमने मानी, ये कितनी है? ये है ए सेमी, और ये क्या होगी? ए सेमी। ये क्या होगी? ए सेमी। ये क्या होगी? ए सेमी, क्योंकि वर्ग के चारों भुजा क्या होती है? बराबर होती हैं। ई बी सी क्या है? समबाहु त्रिभुज, इसके तीनों भुजा क्या होती हैं? बराबर। अगर इसकी ये भुजा ए है तो ये भी क्या होगी इसमें? ये भी ए ही होगी, और ये भी क्या होगी? ए ही होगी। समबाहु त्रिभुज है तो क्या होगी? ए होगी, समान होगी। अब आप ट्रायंगल देखिए, इसमें ट्रायंगल ए ई बी, इस त्रिभुज में दो भुजा बराबर हैं, इसका मान ए है, इसका मान ए है, इसके सामने का कोण और इसके सामने का कोण क्या होगा? बराबर होगा। ए बी के सामने का कोण और बी ई के सामने का कोण क्या होगा? बराबर होगा, क्योंकि दो भुजा बराबर हैं। ये एंगल तीस का है तो बचा कितना? डेढ़ सौ, एक सौ पचास, तो आधा हो जाएगा इसमें, ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव का, ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव का। अगर ट्रायंगल वाली वीडियो देखें तो आप आसानी से समझ पा रहे होंगे, कुछ नहीं कर रहे, बेसिक प्रॉपर्टीज अप्लाई कर रहे हैं। ये साठ का है, तीस का बचेगा, दो भुजा बराबर है तो दो कोण बराबर होंगे, तो पिचहत्तर का ये पिचहत्तर का, एक सौ पचास और तीस एक सौ अस्सी, यानी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है। ये यहाँ से साठ आ गया, ये कितना आ गया? पिचहत्तर आ गया। अब ऐसे आप देखो ये भी कितना आएगा, ये भी सेवेंटी फाइव ही आएगा। आप ट्राई कर लो, ये भुजा ए है, ये भुजा ए है, तो दोनों सामने कोण क्या होगा? बराबर होगा। अब आपसे पूछा कौन सा है, ये वाला पूछा है, अब आपको पता है एक पॉइंट के चारों ओर कोण क्या होता है, 360 डिग्री का होता है। तो यहाँ पर एंगल कितना है 75, ये 60 का, ये 75 का, इसको जोड़ देंगे कितना हो जाएगा 210, यानी टोटल कितना होगा 210। बचा कौन सा, ई, ये वाला एंगल ए ई डी, और इनका टोटल मान कितना होगा 360। तो एंगल ए ई डी इसका मान कितना हो जाएगा, इसमें से माइनस कर देंगे 150 डिग्री, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा 150 डिग्री, 150 डिग्री। ये एंगल 75 का है, ये भी कितना आएगा 75, 75 का आएगा, कितना होगा 150, 60, ये 210। तो बाकी ये वाला क्या बचेगा, 360 में से माइनस कर देंगे 210, क्योंकि एक पॉइंट के चारों ओर जो एंगल होता है वो कितने का होता है, 360 का होता है। तो 360 में से माइनस करेंगे 210 कितना आ जाएगा 150। तो ये आपका आंसर होगा इसमें। आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हैं। ये इसकी बेसिक प्रॉपर्टीज पर आधारित क्वेश्चन थे कुछ। अब बात करते हैं स्क्वायर के और बेसिक प्रॉपर्टीज। ये ए बी सी डी है, चारों भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। इसकी चारों भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो यहाँ सबसे पहले बात करते हैं परिमाप की। इसका परिमाप क्या होता है, फोर ए, चार गुणा भुजा। फिर बात करते हैं इसका क्षेत्रफल एरिया की हम बात करते हैं। इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, भुजा का स्क्वायर यानी ए स्क्वायर, या फिर आप क्या कह सकते हो, इसके क्षेत्रफल को आप ऐसे भी लिख सकते हो, विकीर्ण का स्क्वायर बटे दो, विकीर्ण का स्क्वायर बटे दो, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, या फिर भुजा स्क्वायर, ये एक ही बात है, क्योंकि इसके दोनों विकीर्ण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो ये वाला क्या हो जाएगा, ए रूट टू, तो ए रूट टू का स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा, टू ए स्क्वायर, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ए स्क्वायर ये आपके पास में आ जाएगा। जैसे एग्जाम्पल आपको दे रखा है, किसी स्क्वायर का जो विकीर्ण है, डायगोनल है, वो है 10 सेमी, तो परिमाप क्या होगा और एरिया क्या होगा। बेसिक सा प्रश्न है, उसका परिमाप क्या होगा और उसका क्षेत्रफल एरिया क्या होगा। विकीर्ण कितना दे रखा है, 10 सेमी स्क्वायर, और आपको पता है इसका विकीर्ण कितना होता है, ए रूट टू, तो ए रूट टू बराबर कितना दे रखा है, 10 सेमी, तो यहां से ए का मान कितना आ जाएगा, फाइव रूट टू। क्या करेंगे, ए निकालना तो रूट टू से इसको डिवाइड कर देंगे, तो दस बटे रूट टू कितना बचेगा, फाइव रूट टू। परिमाप कितना हो जाएगा, चार गुणा भुजा, पांच रूट दो को चार से गुणा कर देंगे तो बीस रूट दो। क्षेत्रफल क्या होता है इसका स्क्वायर, पांच रूट दो का स्क्वायर कर देंगे तो पचास सेमी स्क्वायर।
या आप यहाँ से भी कर सकते हो, विकीर्ण का स्क्वायर कर दो आप, दस का स्क्वायर सौ, सौ में भाग देंगे दो का तो पचास ही आएगा। अगर आपसे एरिया पूछता है तो आपको साइड निकालने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट इससे कर सकते हैं, आपको फिर साइड निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये इसके कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट थे, उस पर आधारित प्रश्न। अब है एक जो स्क्वायर होता है, स्क्वायर के मिड पॉइंट को मिलाने से कौन सी आकृति बनती है। एक जो वर्ग होता है, स्क्वायर होता है, स्क्वायर के मिड पॉइंट को मान लीजिए यहाँ पर कोई पॉइंट है पी, ये है क्यू, ये है आर, ये क्या है एस है। पी क्यू आर एस ये क्या है, वर्ग की भुजाओं के मध्य बिंदु हैं। तो क्या करेंगे हम इनको मिला देंगे, और इनको मिलाने से क्या बनेगा, मैंने इससे पहले वाले क्लास में आपको बताया भी था, इससे पहले वाले क्लास में मैंने आपको बताया भी था कि चतुर्भुज की भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने से क्या बनता है, समांतर चतुर्भुज है। और फिर बताया था आयत की भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने से क्या बनता है, समचतुर्भुज। वर्ग की भुजा के मध्य बिंदु को क्या मिलाने से क्या बनेगा, वर्ग ही बनेगा। अगर देखिए ए बी सी डी चतुर्भुज, चतुर्भुज ए बी सी डी क्या है, एक स्क्वायर है, एक वर्ग है, स्क्वायर है, वर्ग। तो चतुर्भुज पी क्यू आर एस भी क्या होगा, एक स्क्वायर ही होगा। ये क्या होगा, एक स्क्वायर होगा, एक वर्ग ही होगा। आप इसको डिराइव भी कर सकते हो मिड पॉइंट थ्योरम से। जैसे ये इसका क्या होगा, डायगोनल। मैंने आपको बताया था ना मिड पॉइंट थ्योरम, त्रिभुज की किन्हीं भी दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा तीसरी रेखा की आधी होती है। तो ये कितनी हो जाएगी, बी डी की हाफ हो जाएगी। ये क्या हो जाएगी, बी डी की हाफ हो जाएगी। त्रिभुज सी डी बी, अगर आपने मिड पॉइंट थ्योरम पढ़ी है तो त्रिभुज की किसी भी दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा तीसरी रेखा की आधी होती है, तो ये कितनी हो जाएगी, बी डी बट्टे दो। ऐसे ही क्या है, ये वाला डायगोनल हो जाएगा इधर से ए सी, तो ये क्या बन जाएगा, एक ट्रायंगल बन जाएगा। मिड पॉइंट थ्योरम की सहायता से आप निकाल सकते हो। ये क्या है, इसकी भुजाओं के मध्य बिंदु हैं, तो ये वाले क्या हो जाएगी, ए सी की आधी, ये भी क्या हो जाएगी, ए सी की आधी, हाफ। और हमने पढ़ा था कि स्क्वायर के अंदर ए सी बराबर क्या होता है, बी डी, यानी दोनों बराबर होते हैं, तो चारों मान क्या होंगे, ए सी बराबर क्या होगा, बी डी, चारों मान क्या होंगे, बराबर होंगे। तो यहाँ से जो अंदर बनेगा वो क्या बनेगा, एक स्क्वायर ही बनेगा। ये बात तो पता चल कि स्क्वायर बनेगा, लेकिन इसके अंदर इसका एरिया क्या होगा, इसका जो एरिया होगा वह क्या होगा, पी क्यू आर एस का एरिया क्या होगा, चतुर्भुज पी क्यू आर एस का जो एरिया होगा, क्षेत्रफल होगा, वो क्या होगा, चतुर्भुज ए बी सी डी के क्षेत्रफल का क्या होगा, आधा होगा, वन बाई टू। यहाँ से डायरेक्ट प्रश्न पूछ लेते हैं। तो अंदर वाला जो स्क्वायर है उसका जो एरिया क्या होगा, बड़े वाले स्क्वायर का जो मूल जो स्क्वायर है उसका क्या होगा, हाफ होगा। तो आप नोट डाउन कर सकते हैं इसको। अब देखेंगे स्क्वायर की और प्रॉपर्टीज। ए स्क्वायर है A B C D. Square के अंदर आपको कोई पॉइंट दे रखा पी, कोई भी पॉइंट है, यहां पर अंदर आपको कोई पॉइंट दे दिया पी, ये कोई भी एक पॉइंट है, इसके बारे में कुछ स्पेशल मेंशन नहीं कर रखा है। तो यहां पर एक डायरेक्ट फॉर्मूला बनता है, ये कोई पॉइंट है पी, तो यहां से एक डायरेक्ट एक फॉर्मूला बनता है। ए बी सी डी क्या एक स्क्वायर है, ए बी सी डी क्या है, एक स्क्वायर है, अभी हम स्क्वायर ही पढ़ रहे हैं। ये क्या है, एक स्क्वायर एक वर्ग है, और पी क्या है, एनी पॉइंट, ये कोई भी एक बिंदु है इसके अंदर। पी क्या है, वो स्क्वायर ए बी सी डी के अंदर कोई भी एक बिंदु है, स्पेशल इसका कोई मेंशन नहीं कर रखा, बस ये अंदर कोई एक बिंदु कहीं पर भी स्थित हो सकता है, लेकिन क्या है, अंदर है, ठीक है। ये यहां पर अंदर क्या है, कोई पी क्या है, एक पॉइंट है। तो यहां पर फॉर्मूला बनता है, डायरेक्ट फॉर्मूला क्या बनता है, इसका जो रिजल्ट क्या है वो है P A square plus P C square बराबर होता है P B square plus P D square. ये इसका एक डायरेक्ट रिजल्ट है। या इस फॉर्मूले पर प्रश्न पूछे जाते हैं, क्या है, ए बी सी डी क्या एक स्क्वायर एक वर्ग है, पी इसके अंदर कोई एक बिंदु है, तो यहाँ से ए पी का स्क्वायर और पी सी का स्क्वायर का योग बराबर होता है P B square plus P D square के बराबर है। P A plus P C का स्क्वायर बराबर होता है P B plus P D square. हम इसको डिराइव भी कर सकते हैं, अगर आप इसको डिराइव करना चाहो तो इसको प्रूफ कर सकते हैं। लेकिन मैंने आपको जैसे बताया था कि हम एक अलग से वीडियो लेके आएंगे ज्योमेट्री का, जिसमें हम ऐसे जो कॉन्सेप्ट है डायरेक्ट रिजल्ट उनको हम डिराइव करेंगे। इसके ऊपर बेस्ड प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे सपोज आपको इसका मान दे रखा, एपी का मान दे रखा आपको सात, और पीसी का मान जैसे आपसे पूछा है, और इसका मान दे दिया मान लीजिए आपको बीस सेमी, इसका मान आपको दे दिया पंद्रह सेमी। तो हम प्रश्न लिखते हैं यहाँ से कि आपको मान दे रखा है एपी या फिर पी ए ए की बात है, ए पी का मान आपको दे रखा है सात सेमी और पीसी का मान दे रखा है एक्स सेमी, बी पी का मान दे रखा है बीस सेमी और डी पी या पी डी ए की बात है, इसका मान दे रखा है पंद्रह सेमी। तो x का मान ज्ञात करें। P यहाँ पर क्या है, कोई भी एक अंदर एक पॉइंट है, कोई भी एक बिंदु है, तो इसका मान क्या होगा। फॉर्मूला क्या होता है, A P square plus P C square, तो यानी इसका स्क्वायर आप याद ऐसे याद रखो, इसका और इसका स्क्वायर करना है। इसका स्क्वायर कितना हो जाएगा उनचास प्लस इसका स्क्वायर एक्स स्क्वायर बराबर होगा इसके स्क्वायर यानी बीस का स्क्वायर चार सौ प्लस इसका स्क्वायर पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, तो ये कितना हो जाएगा देखिए यहाँ से हो जाएगा छः सौ पच्चीस, तो एक्स स्क्वायर बराबर ये हो जाएगा छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस में से माइनस कर देंगे हम ये वाला फोर्टी नाइन, तो यहाँ से एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा, इसमें से माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा छः सौ पच्चीस में से, तो ये हो जाएगा पाँच सौ छिहत्तर सेवेंटी सिक्स, पाँच सौ छिहत्तर। तो यहाँ से x बराबर कितना हो जाएगा रूट पाँच सौ छिहत्तर किसका मान होता है, चौबीस सेमी का होता है, चौबीस का स्क्वायर कितना होता है पाँच सौ छिहत्तर, पच्चीस का छः सौ पच्चीस। तो यहाँ से x का मान हमारा कितना आया ट्वेंटी फोर सेमी। क्या किया हमने, बस इस वाले फॉर्मूले को अप्लाई किया है। पी ए की वैल्यू रख दी सात का स्क्वायर उनचास, पी सी का मान हमें निकालना X square, P B square यानी बीस का स्क्वायर चार सौ, पी डी स्क्वायर पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, इनको जोड़ा कितना आया छः सौ पच्चीस, ये फोर्टी नाइन इधर आएगा माइनस का छः सौ पच्चीस में से माइनस कर दिया उनचास कितना आया पाँच सौ छिहत्तर, और पाँच सौ छिहत्तर किस क्या होता है x बराबर हो जाएगा रूट, तो ये चौबीस का स्क्वायर होता है, तो x का मान कितना आएगा ट्वेंटी फोर। तो यहाँ से आप लिख सकते हो कि x का मान जो कितना आएगा चौबीस सेमी। ये डायरेक्ट रिजल्ट है, या आप नोट डाउन कर लें, इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। अब इसी पर एक प्रश्न जैसे आप ट्राई करना चाहो तो एक प्रश्न और ट्राई कर सकते हैं इसी फॉर्मूले पर बेस्ड। जैसे कोई आपको क्या दे रखा है एक, ये ए बी सी डी क्या है, एक ए बी सी डी क्या है, एक स्क्वायर है, यहाँ पर कोई पॉइंट है पी, तो आपको ये वाली वैल्यू दे रखी है सपोज, इसका मान आपको दे रखा है बारह सेमी, इसका मान दे रखा है पंद्रह सेमी, इसका मान दे रखा है मान लीजिए आपको दस सेमी, तो इसका मान आपसे पूछ सकता है। तो वही फॉर्मूला होता है, ऑपोजिट वालों को स्क्वायर कर तो बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस प्लस पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस इक्वल हुआ किससे, इधर वाला ले लो दस का स्क्वायर सौ प्लस उसके ऑपोजिट वाला कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा नौ छः तीन सौ उनहत्तर, और ये इधर सौ इधर आएगा तो किसका हो जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर, तो दो सौ उनहत्तर। ये किसका स्क्वायर होता नहीं है, तो यानी एक्स की वैल्यू कितना हो जाएगा रूट दो सौ उनहत्तर टू सिक्स नाइन। तो यहाँ से इसका मान कितना आ जाएगा root two six nine semi.
तो आप ये डायरेक्ट कॉन्सेप्ट याद करें, इनसे डायरेक्ट प्रश्न पूछे जाते हैं। अब हम बस इसके अंदर इनके लास्ट कॉन्सेप्ट जो आप पूछे जाते हैं इनके इन सर्किल या सरकम सर्किल के ऊपर बेस्ड। ये क्या है, कोई स्क्वायर है ए बी सी और डी। ए बी सी डी क्या है, एक स्क्वायर है, ठीक है। सबसे पहले इसके अंदर एक सर्किल है, मान लीजिए, जो इसकी चारों भुजाओं को टच करेगा। आप ये माने कि अंदर वाला स्क्वायर है वो सर्किल है, सीधा है बिल्कुल, हालांकि सीधा तो नहीं है, ये सीधा बना नहीं है, लेकिन आप ये मान के चलें क्या एक सीधा है। गणित के विद्यार्थी हैं आप, मैथ के विद्यार्थी हैं तो मान सकते हैं। ए बी सी डी क्या एक वर्ग है, इसके अंदर क्या एक सर्किल है, तो ये सर्किल का क्या है, केंद्र है। ये क्या हो जाएगी इसकी रेडियस, क्योंकि केंद्र से परिधि पर स्थित बिंदु को मिलाने वाली क्या हो जाएगी, रेडियस हो जाएगी। ये भी क्या है इसकी रेडियस, ये भी क्या है इसकी रेडियस, ये भी क्या है इसकी रेडियस। तो ये कितना हो जाएगा, आर प्लस आर कितना हो जाएगा, टू आर. और हमें पता है यहाँ पर ये टोटल कितनी है, ये टोटल होती है इसकी, यानी इसकी भुजा, ये साइड इसकी ए है, ये ए है, ये ए, तो ये टू आर जो कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, ए बटे दो। यानी अगर किसी स्क्वायर के अंदर, वर्ग के अंदर अगर कोई सर्किल है तो उसकी रेडियस कितनी होती है, भुजा की आधी होती है। ये क्या होती है, भुजा की आधी होती है। ये इसका संबंध है, तो आप इसको याद रखें। और अगर मान लीजिए सरकम सर्किल हो, सरकम सर्किल का मतलब सर्किल क्या हो, बाहर हो, सर्किल क्या हो, इसके बाहर है, और इस बार स्क्वायर क्या है, अंदर है, तो स्क्वायर के बाहर क्या है एक, ये तो डायग्राम भी सही नहीं बना, ये क्या दे रखा आपको, एक सर्किल है, और इस बार क्या है, स्क्वायर क्या है इसके अंदर है। ये ए बी सी और डी, ए बी सी डी क्या है, एक स्क्वायर है, ये सीधा नहीं, लेकिन आप इसको मान के चलिए सीधा ही है, ये क्या है, सीधा है। तो आप देखिए ये क्या हो जाएगा, इसका केंद्र हो जाएगा, और केंद्र से परिधि पे स्थित बिंदु को मिलाने वाली रेखा क्या हो जाएगी, आर रेडियस, और ये भी क्या हो जाएगी, आर रेडियस हो जाएगी। ये क्या इसका सेंटर है। और हमें पता है अगर ये साइड इसकी ए है, ये साइड इसकी ए है स्क्वायर की, और ये साइड क्या है इसकी ए, तो ये विकीर्ण कितना हो जाएगा, रूट टू ए। और यहाँ पर कितना दे रखा है, ये आर है, ये क्या आर यानी टू आर. तो यहां से आप क्या निकाल सकते हो, आर बराबर क्या हो जाएगा, रेडियस बराबर कितना हो जाएगा, रूट टू ए बट्टे टू, और इसको सोल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, ए अपॉन रूट टू।
आप इसको कैपिटल आर लिख सकते हैं क्योंकि परित्रिज्या है, तो आप इसको कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करें, कैपिटल आर। तो यहाँ पर आप इसको कैपिटल आर लिखें, ये कैपिटल आर। तो यहाँ से लिख सकते हैं आप इसको कैपिटल आर बराबर कितना हो जाएगा, A upon root two. Small R बराबर तो कितना आया, स्मॉल आर यानी अंत त्रिज्या, इसका मान तो आया A upon two. Capital R यानी परित्रिज्या, इसके बाहर त्रिज्या, इसका मान आया A upon root two, A upon root two. तो आप इसको नोट डाउन कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें इसको। अब देखते हैं इसका अगला कॉन्सेप्ट जो सर्किल के ऊपर ही बेस्ड है। जैसे एक आपको सर्किल दे रखा है, ये क्या एक वर्त है, और इसमें इस बार जो स्क्वायर है वो इस प्रकार से है, जैसे वो यहाँ पर स्क्वायर, इसकी एक साइड ये हो गई, इसकी एक साइड यहाँ पर है और ये एक साइड इस साइड भी है। तो मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ एक बार। ये आपको क्या दे रखा है, एक A B C D, A B C और डी। ए बी सी डी क्या है, एक स्क्वायर है, एक वर्ग है, और ये एक सर्किल है वो इस बार इस प्रकार से है कि जो सर्किल है वो यहाँ पर इस साइड को टच कर रहा है और यहाँ पर दो वर्टेक्स को टच कर रहा है। ए बी सी डी क्या है, एक स्क्वायर एक वर्ग है, और ये जो सर्किल है वो इस प्रकार से है कि इसके स्क्वायर के दो तो वर्टेक्स को टच कर रहा है और उसके एक भुजा को टच कर रहा है। तो इसके ऊपर एक कॉन्सेप्ट बनता है, यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। अब आप देखिए ये साइड कितनी है इसकी, ए, तो ये वाली साइड भी कितनी होगी, ए होगी, ये वाली साइड भी कितनी होगी, ए, और ये वाली साइड भी कितनी होगी, ए ही होगी, क्योंकि वर्ग की चारों भुजा क्या होती है, बराबर होती हैं। इस सर्किल का मान लीजिए क्या है, सेंटर है, तो ये क्या हो जाएगी, रेडियस, क्योंकि केंद्र से परिधि पर स्थित बिंदु को मिलाने वाली क्या हो जाएगी, रेडियस। और ये कितनी हो जाएगी फिर, यहां पर इसको नाम दे देते हैं ई। ये टोटल कितनी है, टोटल है ए, ए के अंदर आर तो ये होगी, तो कितनी बचेगी, ए माइनस आर बचेगी, और यहां से इसको मिलाएंगे तो ये कितनी हो जाएगी, आर। ये केंद्र है, ये परिधि पर स्थित कोई पॉइंट है, तो इसको नाम दे देते हैं ओ। ओ सी क्या हो जाएगी, रेडियस हो जाएगी, ये भी क्या है, रेडियस है। ये टोटल कितनी है, ए, ये ऊपर वाली कितनी हो जाएगी, ए बाई टू। अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं, ये ओ सी और ई, ये क्या बन गया, एक त्रिभुज बन गया। तो ये क्या है इसकी रेडियस, ये है ए माइनस आर, और ये कितनी होगी, ए बाई टू, यानी भुजा का आधा है।
तो यहाँ पर पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे हम। तो सबसे पहले इसका स्क्वायर, हाइपोटेनस का स्क्वायर आर स्क्वायर इक्वल होगा इसके स्क्वायर यानी A square plus R square minus two A R plus इसका स्क्वायर तो ए स्क्वायर बटे चार ये हो जाएगा। तो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। अब इन दोनों को हम जोड़ेंगे, इनको तो कितना हो जाएगा, इसको जोड़ेंगे तो फाइव ए स्क्वायर बटे चार, ये माइनस का जाएगा किसका हो जाएगा, प्लस का, प्लस का टू ए आर। अब आगे हम इसको सोल्व करेंगे, देखिए इस ए से ये वाला ए कैंसिल हो जाएगा, बचा कितना फाइव ए इक्वल किसके होगा, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे एट आर. ये क्या बन गया, एक भुजा और रेडियस के बीच में संबंध बन गया। ये क्या है, स्क्वायर की भुजा है, वर्ग की साइड है, वर्ग की भुजा है, और आर क्या है, ये क्या है, रेडियस है, ये क्या है, रेडियस। तो फाइव ए इक्वल टू होता है एट आर, ये क्या बन गया, इनके बीच में एक रिलेशन बन गया, ये डायरेक्ट रिजल्ट बन गया। इसमें एसएससी द्वारा प्रश्न पूछा गया था, अगर ए का मान मान लीजिए आपको दे रखा है दस सेमी, ए का मान क्या दे रखा है दस सेमी, तो रेडियस का मान कितना हो जाएगा, आर बराबर कितना हो जाएगा, आर बराबर होगा फाइव ए का मान दस बट्टे आठ, तो यानी पचास बट्टे आठ, तो ये कितना हो जाएगा, ये चार से काटोगे दो, चार से काटोगे दो, अच्छा दो से काट देते इसको, तो ऊपर हो जाएगा पच्चीस बटे चार, तो यानी six point two five semi. तो जो रेडियस हो जाएगी इसकी आर कितनी हो जाएगी, छह पॉइंट दो पाँच सेमी। यानी कि बस में आपको बस रिजल्ट ये याद रखना है, फाइव ए इक्वल होता है एट आर. यहाँ पर ए हमने क्या मानी थी, इसकी एक साइड मानी थी वर्क की, और आर क्या है, इस वाले सर्किल का रेडियस। तो ये आप नोट कर ले। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे रेक्टेंगल। अब शुरू करते हैं हम रेक्टेंगल। रेक्टेंगल यानी आयत। रेक्टेंगल के अंदर ज्यादा कॉन्सेप्ट है नहीं। इसमें क्या होता है रेक्टेंगल के अंदर, ये जैसे ए है, ये बी, ये सी और डी। इसमें ऑपोजिट साइड क्या होती है, पैरेलल होती है और बराबर होती है। ये मान लीजिए लम एल है तो ये क्या होगी, एल होगी, ये बी है तो ये क्या होगी, बी होगी, और ये क्या बन जाएंगे इनके डायगोनल विकीर्ण। तो स्क्वायर की परि, इसकी रेक्टेंगल आयत की परिभाषा क्या होगी, इसकी डेफिनेशन क्या होगी, इसमें ऑपोजिट साइड है वो बराबर तथा समांतर होती हैं। ये दोनों क्या होती हैं, बराबर होती हैं। ए बी बराबर एल है तो डी सी बराबर भी क्या होगा, एल होगा। और ये क्या होती हैं, समांतर होती हैं। ए बी क्या होगी, पैरेलल होगी डी सी के, और ये दोनों क्या इक्वल भी हैं। इसी प्रकार से ए डी पैरेलल होगी किसके? बीसी के। और ये क्या है? इक्वल भी है। इसका मान एल है तो इसका मान एल, इसका मान बी है तो इसका मान बी हो गया। फिर हम बात करते हैं, इसके अंदर जो एंगल होता है वो नब्बे डिग्री का होता है। ये जो एंगल होते हैं कितने के होते हैं? नब्बे डिग्री के होते हैं। तो अगर अपन इसका विकिरण निकालना चाहे डायगोनल ए सी बराबर होगा किसके? बी डी के। इसके दोनों विकिरण बराबर होते हैं और आप सिमिलरिटी और कॉन्ग्रुएंसी की सहायता से निकाल भी सकते हैं। कितना होगा? ये आपको निकालना है ए सी। मैंने बताया ये एंगल कितना होता है? नब्बे डिग्री। तो पाइथागोरस पर लगा दो L square plus B square, ये क्या होगा इसका? डायगोनल विकिरण। और दोनों क्या होते हैं? बराबर होते हैं। माने पॉइंट ओ पर इंटरसेक्ट करते हैं। तो यहां से कुछ और पॉइंट हम लिख सकते हैं। ओ क्या होगा? विकिरणों का मध्य बिंदु होगा। ओ है वो ए सी व बी डी विकिरण का मिड पॉइंट होता है, मध्य बिंदु होता है। क्या होता है? मध्य बिंदु होता है, मिड पॉइंट होता है। ओ है वो ए सी व बी डी का क्या होता है? मध्य बिंदु होता है, विकिरण हो, वो मिड पॉइंट होता है। ये क्या होगा इसका? मिड पॉइंट होगा। तो आप लिख सकते हैं यहां से कि ओ ए बराबर क्या होगा? ओ सी, और बराबर क्या होगा? ओ बी बराबर होगा ओ डी। ओ ए बराबर क्या होगा? ओ सी बराबर होगा O B is equal to O D. ये क्या होंगे? चारों बराबर होंगे, क्योंकि क्या है? मिड पॉइंट है। अब इसमें आप एक चीज और नोट कर सकते हो, विकिरण है वो नब्बे डिग्री पर समद्विभाजित नहीं करते हैं। विकिरण है वो नब्बे डिग्री पर समद्विभाजित नहीं करते, लेकिन दो भागों में विभाजित करते हैं। विकिरण जो डायगोनल है, विकिरण है ए सी और बी डी है, विकिरण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं। विकिरण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, लेकिन नब्बे डिग्री पर नहीं करते। समद्विभाजित करते हैं लेकिन नब्बे डिग्री पर नहीं करते, नब्बे डिग्री पर समद्विभाजित नहीं करते हैं। ये मैं आपको लास्ट में लिखवाऊंगा रिजल्ट। हम एक टेबल बनाएंगे, उस टेबल में इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखेंगे। सबसे पहले तो हम लिखेंगे कि आयत के या वर्ग स्क्वायर है, समांतर चतुर्भुज है, रोम्बस समचतुर्भुज है, इनके मिड पॉइंट को मिलाने से कौन सी आकृति बनती है। सबसे पहले तो हम लिखेंगे मिड पॉइंट को मिलाने से बनने वाली आकृतियां। फिर हम लिखेंगे कि विकिरण किस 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 में बराबर होते हैं, विकिरण है वो नब्बे डिग्री में इंटरसेक्ट कहाँ कहाँ पर करते हैं, ये चीज़ें लिखेंगे, अलग से इसका पॉइंट बनाएंगे हम। और विकिरण एंगल बाइसेक्टर किस में होते हैं, जो डायगोनल होते हैं वो एंगल बाइसेक्टर किस में होते हैं, वो भी हम अलग से लिखेंगे। तो इसके अंदर जो डायगोनल होते हैं, विकिरण होते हैं, समद्विभाजित तो करते हैं, दो भागों में विभाजित करते हैं। ये क्या क्या इसने इंटरसेक्ट करते हैं तो दो भागों में विभाजित करेंगे, लेकिन ये 90 डिग्री पर नहीं करते हैं। यहां पर जो एंगल बनेगा वो 90 डिग्री नहीं बनेगा। बस आप इसमें ये कॉन्सेप्ट याद रखो। अब हम रेक्टेंगल के कुछ और कॉन्सेप्ट देखते हैं। जैसे ए बी सी डी क्या एक रेक्टेंगल आयत है, ये लंबाई इसकी एल है तो ये कितनी हो जाएगी एल, ये बी है तो ये बी है। तो हम बात करते हैं इसके सबसे पहले परिमाप की। इसकी जो पैरामीटर होगी, परिमाप होगा वो कितना होगा, वो होता है two into L plus B, यानी चारों भुजाओं का क्या करना है, जोड़ करना है। इसका एरिया की बात करते हैं, क्षेत्रफल। इसका जो एरिया क्या होगा, लंबाई गुणा चौड़ाई, एल इंटू बी, क्योंकि इसमें एंगल कितने का होता है, 90 डिग्री का, यानी हाइट ही है, तो इसका बेस कितना हो जाएगा एल, इसकी हाइट, ये हाइट हो जाएगी इसमें बी, तो लंबाई गुणा चौड़ाई। अब इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और आता है कि जैसे हम यहाँ पर कोण ए का एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करते हैं, इधर से हम कोण सी का एंगल बाइसेक्टर बनाते हैं, इधर इसका एंगल बाइसेक्टर बनाते हैं और इधर इसका एक एंगल बाइसेक्टर हम बनाते हैं। तो यहाँ पर जो आकृति बनेगी वो कौन सी बनेगी, क्या काम है नहीं, ए बी सी डी क्या है, ए बी सी डी एक आयत है, ट्रायंगल, ओ sorry quadrilateral A B C D. A B C D क्या है, एक रेक्टेंगल है, एक आयत है। क्या क्या हमने इनके जो एंगल है, इनका एंगल बाइसेक्टर हमने यहां पर ले लिया, इसका क्या लिया, एक एंगल बाइसेक्टर। टोटल एंगल कितना होता है 90 का, तो कितना आ जाएगा ये 45 का, यानी 45 का। क्या किया हमने, इसका एंगल बाइसेक्टर ले लिया। ऐसे क्या किया, टोटल एंगल कितना का 90 का, तो 45 और 45 इसका एंगल बाइसेक्टर आगे ले लिया। ऐसे इसका एंगल बाइसेक्टर, ऐसे इसका एंगल बाइसेक्टर लेंगे, तो ये चारों कहीं ना कहीं तो इंटरसेक्ट करेंगे, तो ये प्रतिच्छेद करते हैं यहां पर ऐसे, तो क्या बनेंगे इसमें चार पॉइंट बनेंगे। तो यहां पर चार पॉइंट बनेंगे, इसको नाम दे दिया मैंने पी क्यू आर एस। आयत के चारों कोणों के एंगल बाइसेक्टर जहां प्रतिच्छेद करते हैं तो यहां पर एक आकृति बनती है पी क्यू आर एस। ये क्या होगी, पी क्यू आर एस क्या होगी, चतुर्भुज बनेगा ये P Q R S. P Q R S क्या होगा, एक स्क्वायर होगा। ये जो पी क्यू आर एस होगा ये क्या होगा, एक स्क्वायर होगा, एक वर्ग होगा। देखिए ये एंगल 45 का, ये एंगल 45 का, ये कितना बचेगा 90 का, तो एंगल कितने का हो जाएगा 90 का। ऐसे ये एंगल हो जाएगा 90 का, ये हो जाएगा 90 का, और ये हो जाएगा 90 का। और ये वाले साइड क्या होगी इनकी, ये बराबर होंगी। तो जब आप इनको मिलाओगे तो पी क्यू आर एस क्या बनेगा, एक स्क्वायर बनेगा। पी क्यू आर क्या बनेगा, एक स्क्वायर बनेगा, एक वर्ग बनेगा। तो ऐसे ही प्रश्न पूछ सकते हैं आपसे कि इनके एंगल बाइसेक्टर को मिलाने से कौन सी आकृति बनती है, क्या बनेगा, एक पी क्यू आर एस एक स्क्वायर वर्ग बनेगा।
अब इसके अंदर एक कॉन्सेप्ट है जो हमने स्क्वायर में पढ़ा था, वही पढ़ेंगे इसमें। स्क्वायर के अंदर हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था, कोई पॉइंट पी वाला, वो इसमें भी लागू होता है। यानी पी यहाँ पर क्या है, एक पॉइंट है, तो इसको यहाँ पर इसके मिला देंगे। जो हमने स्क्वायर में पढ़ा था ना, वो यहाँ पर भी लागू होता है। तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या बताया था मैंने, पी ए का square plus P C square equal होता है P B square plus P D square. वो वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी लागू होता है। ए बी सी डी क्या है, एक रेक्टेंगल, एक आयत है। पी यहाँ पर क्या है, कोई भी एक पॉइंट आपको दे रखा है, पी कोई भी एक क्या है, पॉइंट है, तो इसको मिलाने वाली रेखा, इसके मिलाने वाली रेखा का स्क्वायर का जोड़ बराबर होता है इनके स्क्वायर के योग के बराबर। सेम वही फॉर्मूला ये इसमें भी लागू होता है। ये वाला पॉइंट किसमें लागू होता है, स्क्वायर में और रेक्टेंगल में। समांतर चतुर्भुज समचतुर्भुज में लागू नहीं होता है। अब हम देखते हैं काइट, पतंग पढ़ते हैं हम। पतंग के बारे में ज़्यादा कॉन्सेप्ट तो नहीं है, थोड़े से कॉन्सेप्ट है वो इसमें पढ़ लेते हैं। पतंग बनती कैसे है, जैसे ये है, ये बन गई काइट पतंग है, तो ये इसको नाम दे देते हैं हम, जैसे ए है, ये बी, ये सी और ये डी है। पतंग की, काइट की जो दो आसन भुजाएं होती है वो बराबर होती है, यानी ये वाली साइड ये वाली साइड बराबर होंगी और ये वाली साइड और ये वाली साइड दोनों बराबर होंगी। पतंग ऐसे बनती है, यानी ऊपर वाली दोनों भुजाएं क्या होंगी, बराबर, और नीचे वाली दोनों भुजाएं क्या होंगी, बराबर है। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं कि काइट के अंदर ए बी बराबर होगा ए डी के, ये दोनों साइड आसन भुजाएं बराबर होती है इसमें। अगर ऐसे वाले भुजा बराबर होंगी तो फिर इस प्रकार का शेप बन जाएगा ये। अगर आप जैसे इन वाले साइड को बराबर रखते हो, अगर आप इस साइड को और इस साइड को बराबर रखते हो फिर ये ऐसे बन जाएगी, फिर ये इस प्रकार से बनेगी। अभी हमने इसको थोड़ा ऊपर कर रखा है तो ये वाली साइड बराबर होगी। अगर आप इन वाली साइड को बराबर करोगे तो फिर पतंग इस पर ऐसे बन जाएगा ये। और इसके अंदर बी सी बराबर होता है सी डी के। पहली चीज तो ये होगी इसके अंदर। इनको मिलाने वाली रेखा क्या होगी, ये बन गया इसका विकीर्ण डायगोनल। तो यहां पर प्रॉपर्टीज बनती है, पतंग के अंदर दो आसन भुजाएं बराबर होती हैं, ठीक है, और इसके दो कोण बराबर होते हैं, कोण बी बराबर होता है कोण डी। ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। पतंग के अंदर ये दोनों वाले एंगल क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ये दोनों वाला कोण बी बराबर होता है कोण डी के, ये दोनों एंगल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। जो डायगोनल होते हैं, विकीर्ण होते हैं, ए सी और बी डी, ये 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करते हैं। ए सी व बी डी समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, समकोण पर, समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं। यानी यहां पर जो एंगल बनेगा वो कितना बनेगा, 90 डिग्री का करते हैं।
एसी व बीडी समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं, तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा ये 90 डिग्री का बनेगा। ये कितना बनेगा? 90 डिग्री का। समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं, एंगल बनेगा 90 डिग्री का। और इसके अंदर एक और है कॉन्सेप्ट, वो क्या है? बड़े वाला विकिरण छोटे वाले विकिरण को समद्विभाजित करता है। क्या है? इसे बड़ा विकिरण कौन सा है? एसी। तो बड़े या फिर बड़ा विकिरण यानी बड़ा डायगोनल, बड़े वाला जो विकिरण होता है, जो डायगोनल होता है, वो छोटे विकिरण को समद्विभाजित करता है। छोटे विकिरण स्मॉल डायगोनल को समद्विभाजित करता है, दो भागों में विभाजित करता है, को समद्विभाजित करता है, समद्विभाजित करता है। कौन सा? बड़े वाला विकिरण। इसमें बड़ा वाला कौन सा है? ए सी। छोटा कौन सा है? बी डी। ये इसको समद्विभाजित करता है। तो आप इसमें ये बोल सकते हैं कि ओ बी बराबर होगा ओ डी के, ओ बी बराबर होता है ओ डी के। ये दोनों बराबर नहीं होते, ओ ए बराबर ओ सी के नहीं होगा, क्योंकि जो बड़ा डायगोनल है जो वो छोटे डायगोनल को दो पार्ट में डिवाइड करता है, इक्वल पार्ट में। तो इसमें ओ बी बराबर होगा ओ डी के, ये दोनों बराबर नहीं होंगे। तो इसमें पहला कॉन्सेप्ट तो क्या था? आसन भुजाएं बराबर होती हैं, कोण बी बराबर क्या होता है? कोण डी होता है। ए सी और बी डी समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं, ये जहां पर इंटरसेक्ट करेंगे वो क्या बनेगा? 90 डिग्री। तो यहां पर ये जो एंगल बनेगा वो 90 डिग्री का बनेगा। और जो बड़े वाला विकिरण है वो छोटे विकिरण को समद्विभाजित करता है। तो जो एसी है, एसी है वो बीडी को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है। तो आप यहां से लिख सकते हैं ओ बी बराबर होता है ओ डी। एक इसमें आता है एरिया का फॉर्मूला, वो और बता देता हूं मैं। इसमें एरिया का फॉर्मूला क्या होगा, यहां पर लिख देता हूं इसका कि ए बी सी डी जो पतंग है इसका क्षेत्रफल क्या होगा, इसका जो एरिया होगा वो कितना होता है, वो होता है एक बटा दो विकिरणों का गुणनफल। इसका जो क्षेत्रफल वो होता है एक बटा दो ए सी गुणा बी डी, यानी विकिरणों का गुणनफल। तो ये होगा इसका एरिया। दोस्तों आज के लिए इतना ही है। आज हमने पढ़ा इसमें स्क्वायर, रेक्टेंगल और काइट। आगे क्लास में हम शुरू करेंगे समांतर चतुर्भुज, समचतुर्भुज है, फिर उसके बाद में हम समलंब चतुर्भुज पढ़ेंगे और फिर उसके ऊपर बेस्ट जो क्वेश्चन है वो हम सॉल्व करेंगे। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही है। Thank you so much.